के रूप में देखेंगे। Clear? Come to the next, farming in Palampur. अब जो फार्मिंग है palampur में वो क्या है, कैसे होता है, वो हम देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट जो है लैंड इज फिक्स्ड, मतलब जो भूमि है वो क्या है, स्थिर है, एकदम सीमित। ठीक है, तो farming is the main production activity. Farming क्या है, मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी। अगर कोई आपसे पूछे कि कहाँ की, अगर आप economics सब्जेक्ट से कोई क्वेश्चन आपसे रेज कर रहा है और पूछेगा कि किस गांव की मुख्य गतिविधि जो है वो फार्मिंग थी, तो आप क्या बताएंगे, palampur. क्या बताएंगे, palampur. Farming is the main production activity in palampur. 75% of people who are working are dependent on farming for their livelihood. मतलब वहाँ की जो 75%, 75% जो लोग हैं वहाँ के, वो किस पे डिपेंडेंट हैं अपने जीवन यापन के लिए, वो डिपेंडेंट हैं फार्मिंग पे। किस पे, फार्मिंग पे। ठीक है, दे कुड बी फार्मर और फार्म लेबरर्स, वो दोनों में से कुछ भी हो सकते हैं, या तो फार्मर्स यानी कि खुद की खेती भी कर सकते हैं, या फार्म लेबर्स जो किसी फॉर्म पे लेबर का काम करते हैं। ठीक है, the well being of this people is closely related to production on this farms. अब जो ये फार्मर्स हैं या फार्म लेबर्स हैं वो किससे रिलेटेड हैं, उनका wellbeing production on the farm, जैसा उत्पादन होगा उसके अकॉर्डिंग उनकी भलाई या जो भी है उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति वो इससे होगी। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ। यहां से यह है आपका next paragraph. But remember that there is a basic constraint in raising farm production. कुछ मूल कारक भी हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है, उत्पादन में वृद्धि होता है। Land area under cultivation is practically fixed. जो लैंड एरिया है वो क्या है, फिक्स्ड है। सिंस 1960 इन palampur, मतलब कि 1960 से ही, 1960 से palampur में there has been no expansion in land area under cultivation. No expansion in land area, ठीक है, अंडर कल्टीवेशन, मतलब कि 1960 के बाद से ही palampur में कोई भी एक्सपेंशन नहीं हुआ है लैंड का, मतलब कि कुछ भी जमीन की वृद्धि नहीं हुई है। ठीक है।
हाँ, नेक्स्ट लाइन है, यहाँ से स्टार्ट है, बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। By then some of the wastelands in the village had been converted to cultivable land. तो क्या हुआ वहां से, जो वेस्ट लैंड है मतलब बेकार पड़ी भूमि है, वो किसमें कन्वर्ट हो गया, कल्टीवेबल लैंड में, मतलब कृषि योग्य भूमि में। There exist no further scope to increase farm production by bringing new land under cultivation. बताइए अगर कोई ऐसा तरीका है, ये मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये चैप्टर में नहीं दिया हुआ है, कि अगर और कोई तरीका है इंक्रीज करने का production by bringing new land under cultivation, बिना कृषि में अन्य भूमि को लिए हुए, कौन सा तरीका है? ठीक है, ये आपका था फर्स्ट पॉइंट। अभी आते हैं सेकंड पॉइंट को, वही जो फर्स्ट पैराग्राफ का फर्स्ट पॉइंट का सेकंड पेज के जो लास्ट पॉइंट थे उनका जो लास्ट लाइन था उसको यहाँ पे हेड पॉइंट बना दिया गया है। Is there a way one can grow more from the same land, और कोई तरीका है, ठीक है, जिससे कि हम लोग उसी भूमि से और ज़्यादा उत्पादन कर सकें। ठीक है, तो इसको डिस्कस करने से पहले ये जो एक हाईलाइटेड है एरिया, इसको हम लोग थोड़ा सा वॉच आउट कर लेते हैं। ठीक है, ये जो यहाँ पे दिया हुआ है ये आखिर क्या बता रहा है मुझे। The standard unit of measuring land is hectare. क्या है स्टैंडर्ड यूनिट, क्या है मेजर करने का, किसको मेजर करने का, लैंड यानी जमीन को, हेक्टेयर है। Though in the villages you may find land area being discussed in local units such as bigha, guintha, etc. ठीक है, यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरिंग है वो क्या है, हेक्टेयर। तो आप इसको याद रखिएगा, क्या है standard measure of unit, hectare. ठीक है, और आपने गांव में ये सुना होगा या देखा भी होगा कि वहाँ के लोकल लोग डिस्कस करते हैं कैसे भूमि को माप के रूप में, बीघा या गुइठे के रूप में, मेरे पास इतना बीघा जमीन है, मेरे पास इतना गुइठा जमीन है, ये सब आपने सुना होगा अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हेक्टेयर, वन हेक्टेयर जो है वो किसके इक्वल होता है, the area of a square with one side measuring hundred metres. यानी कि जैसे ये आपका एक एरिया है स्क्वायर में, ठीक है, इसका जो एक साइड है वो कितना है, हंड्रेड मीटर्स। कितना है, 100 मीटर, ठीक है, एक साइड, यानी कि जो बाकी के तीन साइड है वो भी 100 मीटर्स हैं। मतलब कि अगर कोई भी जमीन का टुकड़ा जो चारों तरफ से 100 मीटर के एरिया से घिरा हुआ हो, उसको हम कितना जमीन कहेंगे, कितना लैंड एरिया, वन, उसको हम कहेंगे 1 हेक्टेयर। क्या कहेंगे, 1 हेक्टेयर। ठीक है, समझ में आया? कोई भी जमीन का टुकड़ा जो चारों तरफ से 100 मीटर के रेंज से घिरा हुआ है उसको हम कहेंगे 1 हेक्टेयर। ठीक है, can you compare the area of 1 hectare field with the area of your school ground? अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि क्या आप तुलना कर सकते हैं कि 1 हेक्टेयर जमीन के टुकड़े के मुकाबले में आपके स्कूल का जो प्ले ग्राउंड है उसका क्या एरिया है। आप उसको मेजर करके जरूर अपने नोटबुक पे नोट डाउन कीजिएगा। ठीक है, अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। Is there a way one can grow more from the same land? Yes, we have the other ways. What are that? Let's see. Okay, so in this paragraph we will see that how to increase production with the same land area. Okay, now start. In the kind of crops grown and facilities available, Palampur will reassemble a village of the western part of the state of Uttar Pradesh. मतलब कि जितने प्रकार के यहाँ पे फसलें उगती हैं, जो फैसिलिटी अवेलेबल है, वैसे ही पालमपुर को एक अलग गांव के रूप में बनाया जाएगा या देखा जाएगा। ठीक है, all land is cultivated in Palampur. Palampur में जितनी भी भूमि है वो सब क्या है, कल्टीवेशन एरिया के अंडर में आती है। मतलब कि सारी भूमि वहाँ की जो कृषि योग्य है वो सिंचित है। ठीक है, no land is left idle, कोई भी भूमि जो है वो बेकार नहीं पड़ी हुई है। During the rainy season kharif farmers grow jowar and bajra. Rainy season में, अब देखिए यहाँ पे एक आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट मिला कि रेनी सीजन, अब रेनी सीजन में कौन से प्रकार की क्रॉप होती है कोई आपसे पूछ सकता है, या एग्जाम में आपके आते भी होंगे कि रबी फसल, खरीफ फसल ये किस सीजन में होता है। तो आप इसको बिल्कुल याद से नोट डाउन कर लीजिएगा कि विंटर सीजन में रबी फसल होता है और रेनी सीजन में खरीफ फसल, यानी बरसात ऋतु में खरीफ और शरद ऋतु में रबी की फसल होती है। ठीक है, आइए फिर से एक बार चैप्टर पे वापस आते हैं।
क्या है यहाँ पे? हम्म, all land is cultivated in Palampur, no land is left idle. Okay, during the rainy season, जब बरसात की ऋतु आती है, बरसात का मौसम आता है, तो उस समय कौन सी फसल को क्रॉप किया जाता है? खरीफ। ठीक है, फार्मर्स ग्रो ज्वार एंड बाजरा, जिसमें फार्मर क्या ग्रो करते हैं? ज्वार और बाजरा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखते होंगे तो ये दोनों जो फसलें हैं इनसे आप अनभिज्ञ नहीं होंगे। ठीक है, these plants are used as cattle feed. ये जो क्रॉप्स हैं वो किसके लिए यूज होते हैं? Cattle feed. Cattle feed मतलब क्या होता है? मवेशियों का चारा। क्या होता है? मवेशी मतलब जो किसान है जो पालतू जानवर अपने पास रखे होते हैं, खास रूप से जो दुधारू पशुएं होती हैं जैसे गाय भैंस, या वो ट्रांसपोर्टेशन को इजीली करने के लिए खुद के लिए वो ऑक्स भी रखते हैं। ठीक है, तो उनके लिए जो चारों का प्रयोग होता है उसको ही हम लोग बोलते हैं कैटल फीड। ठीक है, तो it is followed by cultivation of potato between October and December. ठीक है, in the winter season field are sown with wheat. अब विंटर सीजन में खेतों में क्या बोया जाता है? वीट यानी गेहूँ। From the wheat produced farmers keep enough wheat for the family's consumption and sell the surplus wheat in the market at Raiganj. जो अतिरिक्त उपज होती है उनके परिवार के इस्तेमाल करने के बाद, किसानों के परिवार के, वो क्या करते हैं, बाकी के सरप्लस को यानी कि अधिक उत्पाद जो है उसको क्या कर देते हैं, मार्केट में सेल कर देते हैं। और कौन सा नियर मार्केट है? पालमपुर के नज़दीक में कौन सा नियरेस्ट सबसे मार्क-, मार्केट है? रायगंज। कौन सा? Raiganj. A part of the land area is also devoted to sugar cane which is harvested once every year. ठीक है, the part of the land area is also devoted to sugar cane which is harvested once a year. अब रबी खरीफ फसल के दौरान इनके बाद विंटर सीजन में क्या होता है, कुछ भूमि गन्ने के उपज के लिए भी छोड़ दी जाती है। ठीक है, हर साल, और उसमें एक बार पूरे साल में एक बार गन्ने की एक फसल तैयार होती है जिसके लिए भूमि का कुछ टुकड़ा छोड़ा जाता है। ठीक है, कुछ भाग भूमि का। Sugar cane in its raw form, मैंने आपको एग्जांपल में बताया था ना कि शुगर केन क्या होता है, रॉ फॉर्म के रूप में अवेलेबल होता है। ठीक है, किसके फॉर्म में? रॉ फॉर्म में।
तो यहाँ पे भी आपने देखा कि sugar cane in its raw form और एज जैगरी, यानी कि शुगर कैन रॉ फॉर्म है और जैगरी क्या है, प्रोड्यूस्ड आइटम्स है, ठीक है। Is sold in the traders in Shahpur. जो शाहपुर जो नज़दीकी शहर है palampur से, वहाँ पे वो लोग क्या करते हैं, या तो रॉ मटेरियल्स के रूप में शुगर कैन को सेल कर देते हैं या प्रोड्यूस्ड आइटम के रूप में, फिनिश्ड गुड्स के रूप में जैगरी को, ठीक है। The main reason, come to the next paragraph from here, okay, let's start. The main reason why farmers are able to grow three different crops in a year in Palampur is due to the well-developed system of irrigation. जो palampur के किसान हैं वो कैसे तीन अलग-अलग प्रकार के क्रॉप यानी कि फसल एक साल में उत्पादित कर लेते हैं, उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, जो है well developed system of irrigation, सिंचाई का बहुत ही सुचारू और संपूर्ण साधन, ठीक है, अच्छी तरह से विकसित सिंचाई के साधन, जिसके कारण वो थ्री डिफरेंट क्रॉप्स जो हैं वो एक साल में उत्पादित कर पाते हैं, ठीक है। Its major impact was to transform the system of irrigation, जिसका सबसे महत्वपूर्ण क्या था प्रभाव, कि ट्रांसफॉर्म करना किसको, सिस्टम ऑफ इरिगेशन को, ठीक है। Parson wheels were till then used by farmers to draw water from the wells and irrigate small fields. पहले क्या था, जब इरिगेशन का सिस्टम इतना डेवलप नहीं था जितना अभी वर्तमान में है, तो लोग किस चीज़ का यूज़ करते थे, पार्सन व्हील का। किसका, पार्सन व्हील का, जिससे क्या होता था, वाटर को वो लोग ड्रॉ करते थे, मतलब बाहर निकालते थे। कहाँ से, वेल से। तो आपसे ये भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो किसान थे palampur के, वो कल्टीवेशन जो लैंड था उनको इरिगेशन करने के लिए जब इरिगेशन फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी बेहतर तरीके से, तो वो कैसे सिंचाई करते थे और कुएँ से पानी निकालने के लिए किस चीज़ का यूज करते थे, तो आप बताएँगे पार्सियन व्हील, ठीक है। People saw that the electric run tubewells could irrigate much larger area of land more effectively. मतलब जब किसानों ने देखा कि जो इलेक्ट्रिक रन ट्यूबवेल हैं, मतलब बिजली से संचालित होने वाले ट्यूबवेल, वो क्या करते हैं, irrigate much.
Large area of land more effectively, of land more effectively. वो सुचारू रूप से और बहुत ही आसानी से भूमि के बहुत ज़्यादा भाग को सिंचित कर देते हैं। तो the first few tubewells were installed by the government, और उनमें क्या हुआ, जो पहले ट्यूबवेल्स थे सबसे पहले जो लगाए गए वहाँ पे, वो किसके द्वारा लगाए गए, गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। सून यानी कि जल्द ही क्या हुआ फिर, however farmer started setting up private tubewells. क्या किया किसानों ने, प्राइवेट ट्यूबवेल्स को सेटिंग करना शुरू कर दिया। As a result by mid nineteen seventies the entire cultivated area of 200 hectares was irrigated. जो परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि 1970 के मध्य तक, ठीक है, 1970 के मध्य में मतलब 1960 to 1970, it means the mid of this decade is approx, you can say 1964, 1965, 1966, these are the mid areas, ठीक है, mid areas of 1970s। तो क्या हुआ उसमें 200 हेक्टेयर जो जमीन के टुकड़े थे palampur गांव में, वो भी क्या हो गए, वॉज इरिगेटेड होते थे, ठीक है। To grow more than one crop on a piece of land during the year is known as multiple cropping. क्या है यहाँ पे कि एक साल में to grow more than one crop on a piece of land, जमीन के किसी भी एक टुकड़े पे ड्यूरिंग द ईयर, एक साल में अलग-अलग तरह के फसलों को उगाना, वो किस रूप में जाना जाता है, नोन एज मल्टीपल क्रॉपिंग, ठीक है, मल्टीपल क्रॉपिंग के नाम से जाना जाता है। It is the most common way of increasing production on a given piece of land. जो सबसे आम तरीका है किस चीज का, आम मतलब मैंगो नहीं, आम मतलब साधारण, ठीक है, सबसे कॉमन वे है ऑफ इंक्रीजिंग प्रोडक्शन, ठीक है, on a given piece of land. All farmers in Palampur grow at least two main crops. जो palampur के किसान हैं वो कम से कम दो फसलों को उत्पादित करते हैं मुख्य फसल के रूप में, ठीक है। Many of sorry many are growing potatoes As the third crop in the past 15 और 20 इयर्स। लेकिन कुछ जो किसान हैं वो एक थर्ड क्रॉप के रूप में या अन्य फसल के रूप में आप कह सकते हैं लास्ट अंतिम 15 से 20 वर्षों से वो उत्पादित कर रहे हैं। मतलब दो मुख्य फसल तो उत्पादित कर ही रहे हैं, उसके साथ साथ ये तीसरी फसल को भी वो उत्पादित कर रहे हैं पिछले 15 से 20 सालों में। ठीक है, तो यहाँ तक आपका क्लियर। आज हमने दो डिस्कस कर लिए पेजेस। ठीक है, यहाँ पे एक और पॉइंट है जिसको डिस्कस कर लेते हैं ताकि हम अगले लेक्चर में नेक्स्ट पेज को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, द फॉलोइंग टेबल 1.1, जो टेबल है 1.1, ठीक है, show the land under cultivation in India in units of million hectare. Plot this on the graph provided. What does the graph show? अब डिस्कस करना है इसको बना के क्या करना है, टेबल 1.1 जो आपका दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे ये है आपका टेबल 1.1। ठीक है, इसको क्या करना है, ये शो कर रहा है किस चीज को, land under cultivation in India. ठीक है, कितना मिलियन हेक्टेयर एरिया जो है कल्टीवेशन यानी कृषि के अंतर्गत आती है। ठीक है, plot this on the graph provided. अब इसको आपको एरिया के अकॉर्डिंग ग्राफ पेज पे बनाना है। What does the graph show, अब ग्राफ क्या आपको दर्शाता है वो डिस्कस करना है क्लास में। कहाँ करना है, क्लास में। ठीक है।